हमने JavaScript के अंदर डॉम को बहुत क्लोजली देखा था। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि नोड्स, पेरेंट और Children को किस तरह से एक्सेस किया जा सकता है और एक एलिमेंट को टारगेट करके उसके स्टाइल्स को या फिर उसके अंदर किसी एलिमेंट को ऐड करना, ये सब काम किस तरह से किए जाते हैं। आप लोग इस वीडियो को लाइक करके नीचे कमेंट्स में सिग्मा बैच भी जरूर लिख देना। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, let's roll the intro. Alright guys, तो मैं आ चुका हूँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और मैं यहाँ पर एक नया फोल्डर बनाऊंगा वीडियो 67 के नाम से। और एक बात यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहता हूँ, वो ये है कि अब जो हम करने वाले हैं ना, वो JavaScript में एक्चुअल में, मतलब जब हम वेबसाइट्स बनाएंगे बड़ी-बड़ी, यूज़ होने वाला है, ठीक है। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात इसलिए भी है क्योंकि अभी तक बहुत सारे लोग कह रहे होंगे यार कि हमने वेरिएबल्स के बारे में पढ़ लिया, हमने यार ये पढ़ लिया कि, कि क्या रूल्स है वेरिएबल बनाने के, let, const, var, for loop, while loop. लेकिन अब जो मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ ना, वो एक्चुअल में आप लोगों को यूज़ होने वाला है। तो यार थोड़ा सा आप लोग जो है अपना फोकस बढ़ा लो अब, ठीक है। क्या मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ कि किस तरह से एलिमेंट्स को सेलेक्ट करना है, किस तरह से डॉम के अंदर Children को ऐड करना है, ठीक है। तो देखो यार, मैंने नोट्स आप लोगों को बता दिए कहाँ से आपको उठाने हैं। अब मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ कि आप क्या कर सकते हो, first child, last child, child nodes, ये सब चीज़ें जो है पता लगा सकते हो। अब मैं आपको सिस्टमेटिकली इसके बारे में बताता हूँ। और सबसे पहले मैं क्या करूँगा कि जो ये वी एस कोड का इंस्टेंस मैंने खोला हुआ है, इसमें एक index dot H T M L बनाऊँगा। और हाँ, आप लोग जो है यहाँ पर डायरेक्टली भी स्क्रिप्ट जो है डाल सकते हो। तो मैं एक काम करता हूँ, मैं कहूँगा डिव डॉट कंटेनर और फिर इसके बाद मैं डिव डॉट बॉक्स लिखूंगा और मल्टीप्लाई बाय 5 करूँगा और मैं लिखूंगा बॉक्स 1, टैब दबाऊंगा बॉक्स 2, टैब दबाऊंगा बॉक्स 3 और इस तरह से जो है मैं बॉक्स 5 तक जो है कर लूँगा, नो सरप्राइजेस देयर, ठीक है। और मैं इसको ऑब्वियसली रन करूँगा तो आप लोगों को ये box 1, box 2, box 3, box 4, box 5 देखने को मिलेगा, ठीक है। अगर मैं इसको एक सी एस एस दे दूँ बहुत ही जल्दी से, मैं एक डॉट बॉक्स नाम से क्लास बनाऊंगा और इसके बाद यहाँ पर जो हाइट है उसको कर दूंगा 45 पिक्सल, विड्थ को भी कर दूंगा लेट से 56 पिक्सल्स और जो बॉर्डर है वो कर दूंगा 2 पिक्सल सॉलिड ब्लैक। ज़्यादा टाइम नहीं खाऊंगा आपका, जल्दी से करता हूँ इसको। और यहाँ पर जल्दी से मार्जिन कर दूंगा 5 पिक्सल्स और पैडिंग भी कर दूंगा 5 पिक्सल्स, ठीक है। तो ये करने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगा, थोड़े एक्चुअल में बॉक्सेस दिख रहे हैं, ठीक है। ये मैंने बहुत जल्दी इसलिए किया, ऑलरेडी सी एस एस आप लोगों को मैंने बता रखी है। अब मैं मान लो चाहता हूँ कि सारे के सारे मेरे जो बॉक्सेस ये हैं, इनमें क्या हो कि बैकग्राउंड कलर जो है वो रेड हो जाए, ठीक है। मैं कुछ इस तरह से चाहता हूँ। तो ये सारे काम JavaScript की सहायता से किए जा सकते हैं। मैं यहाँ पर एक स्क्रिप्ट जो है वो ऐड कर देता हूँ और मान लो स्क्रिप्ट डॉट जे एस कर दूंगा और यहाँ पर मैं स्क्रिप्ट डॉट जे एस लिखूंगा और मैं यहाँ पर लिखता हूँ console dot log hello world, ठीक है। वो मैंने यार क्या कर दिया है, ठीक है, हेलो वर्ल्ड लिखा मैंने यहाँ पर और ये JavaScript जो है चल रही है। अब मान लो मैं चाहता हूँ कि जो मेरा कंटेनर है, ये मेरा जो कंटेनर है आ, उसके अंदर कितने चाइल्ड नोड्स हैं ये मैं जानना चाहता हूँ। तो मैं कैसे करूँगा, तो मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा डॉक्यूमेंट डॉट बॉडी, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर कहूँ डॉक्यूमेंट डॉट बॉडी डॉक्यूमेंट डॉट बॉडी और आप लोग को ये मैं यहाँ पर इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि समझना थोड़ा ईजी है। मैंने डॉक्यूमेंट डॉट बॉडी किया तो पूरी बॉडी आ गई, ठीक है। बॉडी के अंदर है हमारा कंटेनर, फिर स्क्रिप्ट भी भाई बॉडी के अंदर ही है और कंटेनर के अंदर फर्दर एलिमेंट्स हैं। अगर मैं कहूँ कि document dot body dot child nodes, तो मैं क्या कर सकता हूँ, इसके सारे चाइल्ड नोड्स प्राप्त कर सकता हूँ। जो इसका पहला चाइल्ड नोड है जिसको मैं ज़ीरो करके एक्सेस कर सकता हूँ, वो एक टेक्स्ट नोड है। क्यों है वो टेक्स्ट नोड? वो टेक्स्ट नोड इसलिए है क्योंकि उस टेक्स्ट नोड के अंदर मैंने ये स्पेस दे रखी है, ये टेक्स्ट नोड है, इसको एक टेक्स्ट नोड माना जाएगा, सॉरी इसको, इसको एक टेक्स्ट नोड माना जाएगा, ठीक है। अब अगर मैं कहूँ कि मुझे नेक्स्ट एलिमेंट चाहिए तो मैं कहूँगा कि div dot document dot body dot child nodes one, यानी कि इस एरे का जो मैंने document dot body dot child nodes कहा, मैं इसको इस तरह से कर देता हूँ ताकि आप लोग को दिखे। मैंने कहा document dot body dot child nodes और document dot body dot child nodes में जैसे ही कहूँगा मुझे मिला टेक्स्ट, ये कंटेनर, ये टेक्स्ट मिला मुझे, स्क्रिप्ट मिला, टेक्स्ट मिला, ठीक है। जो जो नोट्स थे वो वो मिले मुझे। अब मैंने कहा कि मुझे इसका पहला एलिमेंट चाहिए तो मुझे टेक्स्ट मिल गया। फिर मैंने कहा मुझे इसका पहला एलिमेंट चाहिए, मुझे क्या मिला, ये कंटेनर मिल गया, आप देख सकते हो। तो मैं एंटर जैसे ही मारूंगा ये कंटेनर मुझे मिल जाएगा। अब मैं कहूँ इसके भी चाइल्ड नोड्स मुझे चाहिए, यानी कि जो कंटेनर है इसके भी चाइल्ड नोड्स चाहिए, तो मैं चाइल्ड नोड्स करूँगा, इसके अंदर के जो चाइल्ड नोड्स हैं जो कि है टेक्स्ट, फिर एक डिव डॉट बॉक्स, फिर टेक्स्ट, डिव डॉट बॉक्स। क्यों आ रहा है ऐसे टेक्स्ट, क्यों आ रहा है टेक्स्ट, इसको माना जा रहा है। तो अगर आप कंटेनर के अंदर घुसो तो क्या होगा, सबसे पहले ये एक टेक्स्ट नोड आएगा, ये एक टेक्स्ट नोड माना जाता है एचटीएमएल के अंदर। इसके बाद ये डिव आएगा, इसके बाद ये टेक्स्ट नोड आएगा, ठीक है, इसके बाद ये डिव आएगा, इसके बाद ये टेक्स्ट नोड आएगा, एंड सो ऑन, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि ये टेक्स्ट नोड्स ना आए तो आप इसको ऐसे लिख लो, फिर टेक्स्ट नोड नहीं आएगा। कंटेनर के अंदर डायरेक्टली सबसे पहले डिव आएगा, आप लोग को मैं दिखा देता हूँ ये करके। तो अगर मैं अभी यहाँ पर document dot body dot child nodes करूँ तो पहले ही डिव आ गया, फिर टेक्स्ट आया, फिर डिव आया, टेक्स्ट आया। टेक्स्ट क्यों आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर मैंने ऐसे स्पेस दी हुई है, ठीक है। तो ये इस तरह से जो है आप चाइल्ड नोड्स का पता लगा सकते हैं डॉक्यूमेंट डॉट बॉडी डॉट या फिर कोई भी एलिमेंट डॉट चाइल्ड नोड्स करके, ठीक है। तो चाइल्ड नोड्स से ये होता है। तो आप किसी भी एलिमेंट के चाइल्ड नोड्स का पता लगा सकते हैं ये यूज़ करके, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर बताया। फिर आप फर्स्ट चाइल्ड, लास्ट चाइल्ड और चाइल्ड नोड्स ये यूज़ कर सकते हैं। तो मैं जल्दी से आप लोगों को फर्स्ट चाइल्ड और लास्ट चाइल्ड भी करके दिखा देता हूँ। तो अगर मैंने यहाँ पर कहा कि जो मेरा एक कंटेनर है, मैं ज़रा यहाँ पर एक वेरिएबल बना लेता हूँ, मैं कहूँगा let cont is equal to document dot, ये कॉन्ट क्या कंटेनर है, मैंने कहा कि डॉक्यूमेंट डॉट बॉडी के सारे चाइल्ड नोड्स में से जो दूसरे नंबर का चाइल्ड नोड है, node that index starting from zero है, तो जीरो वन जो दूसरे नंबर का नोड है, यानी कि अगर मैं document dot body dot child nodes करूँ तो सबसे पहले एक टेक्स्ट नोड आएगा, फिर उसके बाद कंटेनर आएगा, ठीक है। क्योंकि जो एंटर है, जो न्यू लाइन है, उसको भी एक टेक्स्ट नोड माना जाता है, ठीक है। ध्यान से सुनना ये बात है, क्योंकि ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ से इंपॉर्टेंट बातें हम लोग जो है स्टार्ट कर रहे हैं, तो आप लोगों को फोकस करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कंटेनर जो है इस कंटेनर के अंदर अगर मैं फर्दर कुछ भी करना चाहता हूँ तो मैं कॉन्ट से इसको एक्सेस कर सकता हूँ। मैं कह सकता हूँ C O N T cont, और अगर मैं अभी कह दूँ चाइल्ड नोड्स या मैं कह दूँ फर्स्ट चाइल्ड, मैं कहूँगा इसका फर्स्ट चाइल्ड मुझे दे दो भाई। क्या है? एक टेक्स्ट नोड है, इसका फर्स्ट चाइल्ड एक टेक्स्ट नोड है, ये वाला, ये जो मैंने अभी हाईलाइट किया, ठीक है। तो ये एक फर्स्ट नोड, इसका क्या, फर्स्ट चाइल्ड इसका क्या होगा, एक टेक्स्ट नोड होगा। तो ये फर्स्ट चाइल्ड और लास्ट चाइल्ड अगर इसका मैं मांगूँ तो वो भी एक टेक्स्ट नोड होगा, तो मैं लास्ट चाइल्ड भी कर सकता हूँ। तो मैं कुछ इस तरह से लास्ट चाइल्ड भी कर सकता हूँ, तो ये टेक्स्ट नोड आएगा। लेकिन होता क्या है ना कि ये जो फर्स्ट चाइल्ड होता है और ये जो लास्ट चाइल्ड होता है, ये टेक्स्ट नोड्स हैं, ठीक है। हम इसमें ज़्यादा रुचि नहीं रखते हैं, समझ रहे हो। कभी भी आप कहो कि कंटेनर के अंदर क्या है, आपको यही बोला जाएगा बॉक्स है, box one, box two, box three, box four, box five है, ऐसे देखोगे आप तो कोई ये नहीं कहेगा कि यार इसमें टेक्स्ट है। तो कुछ ऐसा नहीं हो सकता कि मैं इसका पहला चाइल्ड अगर बोलूँ तो मुझे ये मिल जाए सीधा, सेकंड चाइल्ड बोलूँ तो ये मिल जाए, इसको इग्नोर करो, कुछ ऐसा नहीं होता। हाँ होता है। तो मैं क्या करूँगा, फर्स्ट एलिमेंट चाइल्ड का प्रयोग करूँगा, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर कर दूँ con dot first element child, तो मुझे एक ऐसा चाइल्ड मिलेगा पहला इसका जो एलिमेंट है। टेक्स्ट नोड भी चाइल्ड है, ठीक है, चाइल्ड है वो, बट फर्स्ट एलिमेंट चाइल्ड जब मैं बोल रहा हूं तब मैं ये कह रहा हूं कि मुझे एक ऐसा पहला चाइल्ड चाहिए जो कि एलिमेंट है, टेक्स्ट नोड एलिमेंट नहीं है, ठीक है, ये डिव एक एलिमेंट है। अब जैसे मान लो कि एक लड़का है, ठीक है, वो सबसे बड़ा है, उसकी छोटी बहन है, ठीक है। अगर कहें कि फर्स्ट फीमेल चाइल्ड कौन है तो वो थोड़ी ना होगा, उसकी बहन ही तो होगी, क्योंकि उसकी बहन फीमेल है, ठीक है, वो तो मेल है। तो इसीलिए यहाँ पर ये जो हमारा एलिमेंट है ये क्या है, ये एक एलिमेंट है और ये एक टेक्स्ट नोड है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को समझनी है। अगर मैं यहाँ पर एफ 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 लिख दूँ तो वो भी एक टेक्स्ट नोड में ही गिनती लेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। इसी तरह से जिस तरह से हमने फर्स्ट एलिमेंट चाइल्ड किया, मैं लास्ट एलिमेंट चाइल्ड भी कर सकता हूँ, लास्ट एलिमेंट चाइल्ड। और अभी यहाँ पर कॉन्ट डिफाइंड नहीं है तो मुझे दोबारा से कॉन्ट को डिफाइन करना पड़ेगा, और मैं कहूँगा cont dot last element child, और आप देखो लास्ट एलिमेंट चाइल्ड मुझे बॉक्स फाइव मिल रहा है, ये हाईलाइट भी होकर मिल रहा है। और मैं कह सकता हूँ कि dot style dot colour is equal to red, तो इसके अंदर का जो, उप्स, मैंने यहाँ पर क्या किया, मैंने कहा last element child dot style dot colour equals to okay, तो मुझे रेड को डबल कोट्स में लिखना है, तो इसके अंदर का जो कलर है वो रेड हो जाएगा। अगर मैं इसका बैकग्राउंड कलर कह दूँ डॉट स्टाइल डॉट जैसे भी लिखूंगा, मुझे यहाँ पर देखो C S S properties show होना स्टार्ट हो गई। Dot background colour is equal to मान लो मैं ग्रीन करूँ, मैं यहाँ पर ग्रीन करूँ तो आप देखो यहाँ पर ये ग्रीन हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग जो है last element child dot style dot background colour करके इसका जो सी एस एस है वो चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग जो है इसका जो पेरेंट है और चाइल्ड है इसके साथ जो है खिलवाड़ कर सकते हो, ठीक है। अब देखो मैंने आप लोगों को बताया फर्स्ट चाइल्ड कैसे प्राप्त करते हैं, चाइल्ड नोड्स कैसे प्राप्त करते हैं, और लास्ट चाइल्ड कैसे प्राप्त करते हैं। अब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप लोग पेरेंट नोड जो है वो प्राप्त कर सकते हो। तो क्या होगा कि अगर आप लोग पेरेंट नोड प्राप्त करना चाहते हो तो आपने सिंपली क्या करना है, आ, कोई भी एलिमेंट है, जैसे मान लो मैं ये मेरा एलिमेंट है con dot last element child dot, अगर मैं कहूँ पेरेंट एलिमेंट, तो ये इसका पेरेंट क्या है वो आ जाएगा, देखो कंटेनर आ गया, ठीक है। तो पेरेंट तक भी मैं जा सकता हूँ नेविगेट करके ऊपर ट्री में, ठीक है। तो ये डॉम ट्री है जिसमें हम घूम रहे हैं, ठीक है। अब एक और इंपॉर्टेंट मेथड होता है प्रीवियस एलिमेंट सिबलिंग। ये क्या होता है? Previous sibling which is an element, ठीक है। प्रीवियस एलिमेंट सिबलिंग, इसकी सिबलिंग जो कि एक एलिमेंट है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को बताता हूँ कि किस तरह से आप लोग सारे जो Children हैं किसी भी एक एलिमेंट के उनको प्राप्त कर सकते हैं। तो अगर मैं यहाँ पर लिखूँ डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट डॉट, और मैं लिखूँ फिर बॉडी, और मैं लिखूँ डॉट, और मैं कहूँ फर्स्ट एलिमेंट चाइल्ड, जो कि क्या होगा, first element child, sorry not first child, first child करूँगा तो नोट्स आ जाएंगे, और अगर मैं फर्स्ट एलिमेंट चाइल्ड करूँगा तो मुझे सिर्फ क्या मिलेगा, ये वाले एलिमेंट्स मिलेंगे, ठीक है। तो एलिमेंट्स कौन से होते हैं, जो कि एच टी एम एल एलिमेंट्स होते हैं, और जो नोट्स होते हैं उसमें क्या क्या आता है, टेक्स्ट नोट्स आते हैं और उसमें कमेंट्स भी आते हैं, ठीक है, कमेंट नोट्स भी आते हैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर एक कमेंट डाल दूँ, दिस इज़ मी लिखकर अगर मैं यहाँ पर एक कमेंट डाल दूँ तो ये कमेंट नोड हो जाएगा, ठीक है, ये एक अलग से कमेंट नोड हो जाएगा, और ये एक टेक्स्ट नोड हो जाएगा जिसमें सिर्फ कुछ स्पेसेस मिली हुई हैं, ठीक है, और ये एक एलिमेंट हो जाएगा। तो जब हम सिर्फ चाइल्ड की बात करते हैं, फिर कहेंगे कि किसी भी एक एलिमेंट के सारे जितने भी चाइल्ड नोड्स हैं तो उसमें ये सारे नोड्स आएंगे, ये टेक्स्ट नोड आएगा, ये कमेंट नोड आएगा, ये वाला एलिमेंट आएगा, एलिमेंट नोड कहते हैं इसको। लेकिन अगर मैं कहूँ मुझे सिर्फ एलिमेंट्स चाहिए तो क्या आएगा, ये box one, box two, box three, box four, box five, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है? सब लोग कमेंट में लिख दो भाई क्लियर है, बराबर है, सब लोग लिख दो यार जल्दी से, बराबर है, टू वे इंटरेक्शन, मजा आता है, ठीक है। तो अगर मैं अभी यहाँ पर लिखूँ document dot body dot first element child, तो मुझे क्या मिलेगा, पहला ऐसा चाइल्ड मिलेगा जो कि एलिमेंट है, ठीक है, मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर div class is equal to container, ये मुझे मिल गया। अब मैं कहूँ कि ये जो फर्स्ट एलिमेंट चाइल्ड है इसका भी मुझे फर्स्ट एलिमेंट चाइल्ड चाहिए, या फिर मैं कहूँ कि मुझे इसके सारे चाइल्ड नोड्स चाहिए, तो मुझे क्या क्या मिलेगा, मुझे मिलेगा एक टेक्स्ट मिलेगा, एक कमेंट नोड मिलेगा, फिर दोबारा एक और टेक्स्ट मिलेगा, फिर मेरा जो डिव डॉट बॉक्स है जो कि एलिमेंट है वो मिलेगा, ठीक है। मैं समझाता हूँ इस बात को कि ऐसा क्यों हुआ। सबसे पहले ये टेक्स्ट नोड जो अभी मैंने हाईलाइट कर रखा है स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, जूम कर देता हूँ थोड़ा सा और, ठीक है, दिख रहा है आपको, आई होप दिख रहा है यार, ठीक है। ये टेक्स्ट नोड होगा मेरा, ठीक है। फिर इसके बाद ये मेरा क्या होगा, उप्स, ये मेरा क्या होगा, ये मेरा होगा कमेंट नोड, ये एक अलग से नोड है, कमेंट नोड कहते हैं इसको, ठीक है। फिर इसके बाद ये मेरा एक और टेक्स्ट नोड, फिर इसके बाद ये मेरा एलिमेंट, ठीक है। तो इसलिए टेक्स्ट कमेंट टेक्स्ट एलिमेंट, ठीक है।
यहाँ पर आपको दिखाऊं, देखो टेक्स्ट कमेंट टेक्स्ट एलिमेंट, ठीक है। तो ये इस तरह से जो है आपका टेक्स्ट कमेंट टेक्स्ट एलिमेंट ये आया। लेकिन अगर मैं चाहता हूँ कि सिर्फ मुझे एलिमेंट्स मिले तो मैं Children लिख दूंगा, तो मुझे सिर्फ एलिमेंट्स मिलेंगे। और यार इसको ना मैं थोड़ा सा आप लोगों को कॉपी करके ना यहाँ पर दे भी देता हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मैं कुछ ऐसी बातें लिखवाऊँ आपको जिसका आपके पास रिकॉर्ड ना रहे, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को इसका, आप लोगों के पास होना चाहिए यार ये, ठीक है। तो मैं ये चाहता हूँ कि आप लोगों के पास ये होना चाहिए। मैं ज़रा वर्ड रैप को टॉगल कर लेता हूँ और ये देखो, ये सारे के सारे जो हमारे मेथड्स हैं ये आपको पता होने चाहिए। सबसे पहले तो फर्स्ट एलिमेंट चाइल्ड, पहला ऐसा चाइल्ड जो कि एलिमेंट हो। फिर इसके बाद इसके अंदर के चाइल्ड नोड्स कहूँगा तो सारे नोड्स आएंगे जिसमें टेक्स्ट नोड्स होंगे, कमेंट नोड्स होंगे और एलिमेंट्स होंगे, ठीक है। फिर अगर मैं कहूँ Children तो मुझे सिर्फ इसके अंदर के एच टी एम एल एलिमेंट्स मिलेंगे, ठीक है। I hope ये क्लियर है सबको, और अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो ध्यान से सुनो दोबारा से, मैं रिपीट भी कर रहा हूँ। और जैसे ही मैं कहता हूँ कि document dot body dot first element child dot children, मुझे सारे एलिमेंट नोड्स मिल जाते हैं। फिर इसके बाद मैं यहाँ पर ज़ीरो वन टू थ्री करके पहला, दूसरा, तीसरा जो एलिमेंट है वो प्राप्त कर सकता हूँ। तो मैंने यहाँ पर लिखा ज़ीरो, फिर मैंने यहाँ पर लिखा वन, फिर मैं अगर यहाँ पर लिख दूँ थ्री तो मुझे ये जो है मिल जाएगा, ठीक है। तो ज़ीरो से इंडेक्स स्टार्ट हो रही है, ज़ीरो वन टू थ्री फोर, ठीक है। तो जो थ्री वाला ही बॉक्स फोर होगा क्योंकि ज़ीरो से गिनती स्टार्ट हो रही है मेरी, ठीक है। बढ़िया। अब अगर मैं कहता हूँ कि जो मेरा बॉक्स फोर है, जो कि मेरा document dot body dot first element child dot children three है, मैं इसका नेक्स्ट एलिमेंट सिबलिंग प्राप्त करना चाहूँ, नेक्स्ट एलिमेंट सिबलिंग कौन सा होगा, कौन सा होगा बॉक्स फोर का नेक्स्ट एलिमेंट सिबलिंग? बॉक्स फाइव होगा। यानी कि सिबलिंग, जिनके पेरेंट सेम होते हैं उन्हें सिबलिंग कहते हैं, ठीक है। इन इसका और इसका पेरेंट क्या है? कंटेनर है। तो बॉक्स फोर का नेक्स्ट सिबलिंग बॉक्स फाइव है, बॉक्स फोर का प्रीवियस सिबलिंग बॉक्स थ्री है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर प्रीवियस एलिमेंट सिबलिंग करूं, सिर्फ एलिमेंट्स की बात हो रही है यहाँ पर, प्रीवियस एलिमेंट सिबलिंग, एलिमेंट मतलब एच टी एम एल एलिमेंट, ठीक है। मोस्ट ऑफ द केसेस में हम एलिमेंट्स को ही टारगेट करते हैं, ठीक है। प्रीवियस एलिमेंट सिबलिंग, और आप देख सकते हो यहाँ पर प्रीवियस एलिमेंट सिबलिंग मैंने लिखा तो यहाँ पर बॉक्स थ्री आ गया। क्या होगा अगर मैं सिर्फ प्रीवियस सिबलिंग लिखूंगा? अगर मैं प्रीवियस सिबलिंग लिखूंगा ना तो मुझे टेक्स्ट नोड मिलेगा, क्योंकि सिबलिंग में तो सब आएगा ना, कमेंट नोड भी आएगा, टेक्स्ट नोड भी आएगा, जो भी उसके पहले होगा। क्या है बॉक्स थ्री के पहले, आप बताओ बॉक्स थ्री के पहले क्या है? सॉरी, हम बात कर रहे हैं अभी बॉक्स फोर की, जो हमारा चाइल्ड Children थ्री है बॉक्स फोर है। क्या है बॉक्स फोर के पहले, आओ देखते हैं क्या है बॉक्स फोर के पहले क्या है। एलिमेंट की बात नहीं हो रही है किसी भी नोड की, ये है बॉक्स फोर के पहले तो जो मैंने सेलेक्ट किया हुआ है, ये एक टेक्स्ट नोड है, भले ही इसमें सिर्फ स्पेसेस और न्यू लाइन्स है, लेकिन ये एक टेक्स्ट नोड कहलाएगा, ठीक है। तो इसीलिए ये यहाँ पर टेक्स्ट नोड बन के आया, ठीक है। तो ये जो नोट्स है ना, इसमें आप लोग स्टार्टिंग से पढ़ना इसको, आपको ये वॉकिंग द डॉम वाला जो चैप्टर है इसमें पता चलेगा कि कौन कौन से मेथड्स होते हैं। मैंने आपको फर्स्ट चाइल्ड के बारे में बताया, लास्ट चाइल्ड के बारे में बताया, मैंने आप लोगों को एलिमेंट के बारे में बताया कि जब सिर्फ एलिमेंट चाइल्ड आपको चाहिए तो आप क्या करेंगे। अगर आपको किसी भी एलिमेंट का पेरेंट चाहिए तो आप सिंपली क्या करेंगे, आप कहेंगे डॉट पेरेंट एलिमेंट, तो आपको इसका पेरेंट मिल जाएगा जो कि कंटेनर है, ठीक है। तो आप इस तरह से कर सकते हो। और उसी के साथ साथ आप यहाँ पर first element child, last element child से पहला जो चाइल्ड जो कि एलिमेंट है और आखिरी जो चाइल्ड जो एलिमेंट है वो पता कर सकते हैं। और ये जो टेबल लिंक्स हैं, मैं चाहूँगा आप लोग खुद से एक्सप्लोर करें। जो एच टी एम एल टेबल होती है उसको आप टेबल डॉट रोज़ करके, टेबल डॉट कैप्शन करके, टेबल डॉट टी हेड करके, जैसे मान लो मेरे पास एक टेबल है यहाँ पर, ठीक है, मैं यहाँ पर मान लो एक कंटेनर के बाद टेबल बना देता हूँ, एच टी एम एल टेबल बना देता हूँ। और यहाँ पर मान लो मैं, आ, मैं एक सैम्पल टेबल ले आता हूँ। एक्चुअली मैं एक काम करूँगा, मैं यहाँ पर एच टी एम एल टेबल में जाऊँगा और यहाँ पर एक सैम्पल टेबल को कॉपी कर लूँगा और इसके बाद मैं यहाँ पर पेस्ट करता हूँ टेबल को। और अब मैं क्या कर सकता हूँ, मैं कह सकता हूँ कि जो बॉडी है उसका सेकंड एलिमेंट चाइल्ड है टेबल। तो मैं टेबल को टारगेट करने के लिए क्या करूँगा, मैं यहाँ पर आऊँगा और मैं कहूँगा डॉक्यूमेंट डॉट बॉडी डॉट और मैं कहूँगा Children, ठीक है। जब मैं ये करूँगा तो जो दूसरा जो इसका चाइल्ड है वो क्या है, टेबल है, तो मैं इसको वन कर दूंगा, ठीक है। तो आप देखो मुझे टेबल मिल गई। और इसके बाद मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर डॉट रोज़ करूँगा तो मुझे इस टेबल की सारी रोज़ मिल जाएंगी। मैं यहाँ पर डॉट कॉलम्स करूँगा तो मुझे इसके कॉलम्स मिल जाएंगे। आई थिंक डॉट कॉलम्स नहीं होता है, डॉट रोज़ ही होता है, ठीक है, टेबल डॉट रोज़ होता है जिससे आपको सारे टी आर्स मिल जाते हैं। तो आप जो है इसको ट्राई आउट करना है इन सारे मेथड्स को, और आप लोगों को पता चलेगा किस तरह से जो है जो ये टेबल के मेथड्स हैं वो काम करते हैं, ठीक है। तो ये सारे जो मेथड्स हैं, क्या आप लोगों को याद करने की ज़रूरत है? मैं कहूँगा नहीं, याद करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे जैसे हम लोग प्रोजेक्ट्स बनाएंगे वैसे वैसे हम लोगों को ये ऑटोमेटिक याद होते जाएंगे और आप लोगों को फिर पता चलेगा कि याद रखने की तो एक्चुअल में ज़रूरत ही नहीं है। जैसे कि नेक्स्ट सिबलिंग के लिए आप नेक्स्ट सिबलिंग यूज़ कर सकते हैं। मैं तो क्या करता हूँ, सीधे टाइप करना शुरू करता हूँ, मेरी आईडीई मुझे बता देती है कि क्या, अब जैसे मुझे ये पता करना है कि नेक्स्ट एलिमेंट सिबलिंग होता है कुछ की नहीं होता है, तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूंगा नेक्स्ट एलिमेंट सिबलिंग होता है, देखो नेक्स्ट एलिमेंट सिबलिंग, मैं ये करूँगा, मुझे इसकी नेक्स्ट एलिमेंट सिबलिंग मिल जाएगी। तो ईजी है यार, बस आप लोगों को टाइप करते रहना है और आपको बाकी जो सजेशन है वो आईडीई दे देगी। उसके बाद आपको अपना आइडिया लगाना है थोड़ा बहुत और हो जाता है यार, सब हो जाता है, कुछ रटने की ज़रूरत नहीं है। मैं कभी रटने को नहीं बोलूँगा आप लोगों को। और जब हम प्रोजेक्ट्स बनाएंगे तो ये चीज़ और क्लियर होगी। एक रिक्वेस्ट है बस आप लोगों से, और वो रिक्वेस्ट ये है कि यार नोट्स को डाउनलोड करके वॉकिंग द डॉम पढ़ के आ जाना यार अगले वीडियो को देखने से पहले। आप मेरी बात नहीं भी मानोगे तब भी हो जाएगा काम आपका, बट मैं कहूँगा यार वॉकिंग द डॉम पढ़ के आ जाना यार, क्लैरिटी रहेगी और मज़ा आएगा फिर यार अगले वीडियो में, मुझे भी मज़ा आएगा पढ़ाने में, ठीक है। सो अगले वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं किस तरह से आईडी से टारगेट करना है, किस तरह से क्लासेस से टारगेट करना है। अगर मैं चाहता हूँ जिसमें जिसमें बॉक्स वाली क्लास है एलिमेंट वो मुझे मिल जाए तो वो मैं पता कर सकता हूँ कि कौन कौन से एलिमेंट्स हैं, और उसके बाद उन एलिमेंट्स की स्टाइलिंग चेंज कर सकता हूँ लूप लगा के, वो सारे काम हो सकते हैं। तो बस ये रिक्वेस्ट आपसे रहेगी कि आप लोग जो है वॉकिंग द डॉम पढ़ के आ जाना, और ये playlist जो है तो एक्सेस कर ही ली होगी अभी तक आपने। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.